आज हम क्लास 11 की लेशन नमबर टू इंगलिज की लेशन नमबर टू वी और नॉट अफरेट टू डाई इवी कैन आल बी टुगेदर के सॉट कुशन एंसर के बारे में पढ़ेंगे तो यह अडिशनल कुशन हैं सॉट कुशन एंसर है जिसमें से दो प्रश्ट आपके एग्जाम में लिखने के लिए आते हैं तो जो ही important है इसको समझना है और आप जो है इसको अपने नुट शूप में लिख लेंगे लिख सकते हैं चलिए देखते हैं पहला प्रश्ण क्या है answer the following question पहला question है when and how did the first indication of the impending disaster came ठीक है तो impending disaster मतलब आने वाली विप्दा या आने वाली विपत्ती तो आने वाली विपत्ती का प्रथम संकेत कब और कैसे आया answer है the first indication of the impending disaster came at about 6 p.m. with the ominous silence when the wind dropped and this guy and this sorry यहाँ पे and the sky grew dark होगा तो इस गाय लिखा हुआ था sky and the sky grew dark the first indication of the impending आसन डिजास्टर impending disaster came at about 6 p.m. with the ominous silence when the wind dropped and the sky grew dark तो आसन विप्दा यहाँ पे आसन ने सब लिखा हुआ है इसका मतलो है आने वाली तो आसन विप्दा का प्रथम संकेत यानि पहला संकेत अशुब शान्ती के साथ यानि जब कभी ominous silence हो एकदम पूरी तरह से महल जो है सांत हो वातावरन सांत हो तो उसमें जो है उसके बाद जो है कोई विप्दा आने वाली होती है ऐसा माना जाता है और संभोता आप देखते होंगे जब आधी तूफान आना होता होगा तो उससे पहले खूब शान्ती रहेगी पूरा वातावरन एकदम सांत थी और आसमान काला हो गया था तो यही जो है बिपदा आने का प्रधम संकित था अगला प्रश्ण है what was the enormous cloud enormous का मतलब है विसाल का बड़े ठीक है तो वह विसाल का बादल क्या था तो the enormous cloud was a huge wave that came towards the boat and was completely vertical and twice the height of other waves तो वह कैपकेवादल एक दैत्याकार लहर थी वह विसाल का बादल यानि वह जो बादल का धेड दिखाए दे रहा था वह वास्तों में क्या था एक बहुत उची लहर थी जो नौका की तरफ आ रही थी और पूरी तरह है एक दम सीधी खड़ी होय थी और अन्य लहरों की अपेक्षा जो है दो गुनी अधिक उची थी ठीक है अन्य लहरों की अपेक्षा दो गुनी अधिक उची थी फिर अगला प्रेशन है कैप्टान को कैसे पता चला कि बेव वाकर डूबने के करीब था तो एंसर है दे कैप्टन साथ फ्रॉम दसी देट अधिक उच्छ वर अल्मोस्ट होरिजॉन्टल एंड ही था यहां पे सी जो है बेव वाकर के लिए यूज के गया है तो समुद्र में से कप्तान ने देखा यानि समुद्र में नाओ को खेते समय या जहाज पर बैटे हुए कप्तान ने देखा कि नौका का जो मस्तूल था मास्ट था वह लगबग छैतीज हो गया है यानि समुद्र के समान अंतर यानि वह टेड़ा हो गया है और उसने सोचा की अब नाओ जो है डूबने वाली थी अगला प्रश्ण है write about the first step on their journey of their journey write about the first step of their journey यानि उनकी यात्रा के प्रथम चरण के बारे में बताएं या लिखें the first step of journey is which they covered 1,5,000 km past pleasantly as they reached to Cape Town तो यहाँ पर tips लिखा है यहाँ पर tip नहीं होगा step होगा तो हमने सही कर दिया है अब इस पर लिग जो है देख लिए तो the first step of journey in which they covered 1,5,000 km past pleasantly as they reached to Cape Town तो उनकी यात्रा का प्रथम चरण जिसमें उन्होंने लगभग 1,5,000 km की यात्रा बड़ी सहरसस्ता के साथ यानि प्रसंदता के साथ सान्ती पूर्वब पहुँचे कहां पहुचने के लिए Cape Town पहुचने के लिए Cape Town जो है अफरीका जो अफरीका महाद्यूप है तो उसका एक देश है दक्षण अफरीका तो दक्षण अफरीका का जो है दक्षण तम बिंदू है केप टॉन के नाम से जाना जाता है ठीक है तो केप मतलब होता है एक अंतरीप होता है केप मतलब ठीक है और इसी अंतरीप पर एक सहर बसा हुआ है तो उसी का नाम है केप टॉन ठीक है तो यह आपको समझना है चलिए आगे देखते हैं Why was the captain alarmed while facing the gales Gales का मतलब होता है कि जो भयानक जो परचंड समुदरी हमाया चलती है उनको gales का जाता है यानि समुदरी तूफानों का सामना करते समय कप्तान जो है किस बात से चौक गया क्यों वह चौक गया तो alarm का मतलब होता है चौक जाना तो क्यों जो है वह चौक गया तो while facing the gales the captain was alarmed by the size of the waves which were up to 15 meters high तो परचंड समुदरी हमाया यानि बहुत उची समुदरी हमाया का सामना करते समय कप्तान लहरों के आकार को देखकर चौक गया लगभग कितनी उची थी तो 15 meter की आसपास यानि लगभग 15 meter की उचाई पर थी उची थी फिर अगला question है what did the captain do with a hammer, screw and canvas ठीक है what did the captain do with a hammer, screw and canvas कप्तान ने हथोडे, screw and canvas की सहता से क्या किया यानि कप्तान ने हथोडे, screw and canvas से क्या किया तो he managed to stress the canvas on the starboard side and screw waterproof hatch covers across the gaping holes तो उसने किसी प्रकार दाएं उपर मतलब he managed to stress the canvas on the starboard side तो उसने किसी प्रकार canvas के उपर canvas का दाएं भाग जो है उपर की तरफ ताना और छिद्रों and secure waterproof hatch covers across the gaping holes और छिद्रों के उपर मजबूती से जल रोदी यानि पानी को अंदर ना आने का दरवाजा त्यार किया या आप समझ सकते हैं कि उसको cover कर दिया ताकि जो holes हैं, gaping holes हैं वो बंद हो जाएं ठीक, फिर अगला है question what hurt Sue Sue को कैसी तगलिफ थी यानि Sue को कैसा दर्द हो रहा था तो दिरवाजे bump above her eyes which hurt her तो उसकी आँखों के ठीक उपर एक bump मतलब एक उचा सा भाग हो गया था चोट की वज़ा से तो उसको बोलते हैं गूमड, गूमड उभर आना है न क्या कहते हैं उसको गूमड, गू मड गूमड उभर जाना तो bump का मतलब होता है गूमड ठीक है, और यही चोट लगने की वज़ा से अगर हो जाता है तो उसको बोलते हैं गूमड और अगर उट के उपर निकला हुआ है बंब, तो उसको बोलते हैं कूबड, समझ में आ रहा है तो यह जो है, चोट की वज़ा से उसके सिर पे, आँखों के ठीक उपर, सिर पर जो है, गूमड उभर आया था और जिसकी वज़ा से उसके दर्द हो रहा था तो रगला कूशन है, वाट वज आईल एमस्टरडम, यह आईल ए लिखा है, ठीक है यह आईल ए है आई ये ल ए, आईल ए, आईल लिखा है तो वाट वज आईल एमस्टरडम, तो इट वज़ ए 65 किलोमेटर लॉंग वालकानिक वालकानिक आईलेंड विच वज वज नाव ए फ्रेंच साइन्टिफिक बेस तो आईल एमस्टरडम, जो है एक 65 किलोमेटर लंबा, जाला मुखी द्यूप था यानि जाला मुखी के द्वारा बना हुआ द्यूप था, जो जो है, अब फ्रेंच का एक बैग्यानिक अंडा था अड़ा था, सॉरी अंडा नहीं, अड़ा था, यानि फ्रांसी सी, वहाँ पर जो है अपना साइन्टिफिक बेस बनाए हुए है ठीक है, आईल एमस्टर्डम पर, ठीक, तब की बात है और यहाँ, क्या था तो जोला मुखी ये द्यूप था, वालकानिक आईलैंड मतलब होता है, जोला मुखी जोला मुखी ये द्यूप जोला मुखी, ठीक है, जोला मुखी में क्या खाया लगभग 2 दिनों में उन्होंने पहली बार क्या खाया तो their first meal in almost two days included some corned beef and cracker biscuits तो लगभग 2 दिनों में उन्होंने पहली भोजन में तो कुछ नमकीन गाय के मांस और कुछ पहली बार भोजन हुआ था ठीक है उनका ये जो है दो दुने में जो पहली बार भोजन हुआ था उनमें ये समलित था फिर अगला कोशन है दीप कब दिखाई देने की आशा थी यानि कप्तान जो है दूप कब तक देख सकता था उसने क्या सोचा था तो दा कैप्तन एकस्पेक्टेड टूप कब दिखाई देने की आशा थी यानि उनके जो बोट थी वेव वाकर उसके बारे में डिस्क्राइब करिये यानि उसको समझाईए तो उसको बताईए उसके बारे में बताईए वेव वाकर वाज मल्टिक्यूलसली बिल्ट इट वाज ए बीटिफुल सिप विदे टुन्टी थी मीटर लॉंग वूड़न ह तो यहां पर वूड़न हल लिखा है ठीक है तो इसका मतलब है लकडी का ढाचा इसका मतलब है लकडी का धाचा, तो इसका लकडी का धाचा, जो है, कितने मीटर लंबा था, तो तेज मीटर लंबा था, ठीक, पिर अगला प्रश्ण है, question number 12, when did the narrator set out on his journey, and who accompanied him, तो लेखक ने जब अपनी यात्रा सुरू की थी, तो उनके साथ कौन-कौन था, ठीक है, तो उनके साथ कौन-कौन था, जब लेखक ने अपनी यात्रा सुरू की थी, तो अगला प्रशन है जब कई सब्ता तक हमाय तेज रही तो लेखक को जो है चिंता इस बात की थी कि जब इतने दिन तक हमाय तेज बहती रही तो उन्हीं बीच में जो उसके सामने एक लहर जो 15 यानि लहरें जो 15 मीटर की उची थी उनको देखक लेखक चिंतित हुआ था तो ये वर्स के दिन उन्होंने अपने आपको किस प्रकार से संतोना दि दिलासा दि द वेदर कंटिनूट टुब बैड एंसर है द वेदर कंटिनूट टुब बैड दिर वाज नो इंप्रूब्मेंट इन इट बट् मौसम में कोई सुधार हो नहीं रहा था बर दे रेजंड देट इट उड चेंज सून लेकिन उन्होंने यह अपने आपको यह दिलासा दी यह समझाया कि जो है मौसम जल्द ही क्या हो जाएगा सही हो जाएगा यह मौसम सिखर ही बदल जाएगा फिर अगला कुशन है पंद्रावा कुशन है कि वाट डिड़ सूस कार्ड से सू के सू ने जो कार्ड बनाया था कार्ड बनाया था उसमें क्या था सू ने अपने कार्ड में अपने कप्तान और उसकी पत्नी को एक हास्यास्पत तस्वीर के रूप में चित्रित किया था और कार्ड में उन दोनों के प्रत असीन प्रेम को दरसाया गया था और अच्छे समय के लिए आसा ब्यक्तिकी गई थी ठीक है तो एक्स्प्रेश्ट मतलब होता है दर्शाना कोशनबर 16 है वाट लॉक्ड दा पंप्स वाट लॉक्ड दा पंप्स तो पंप जो पानी निकाल रहा था किस चीजों से अउरुद्ध हो गया थे तो एंसर है देब्री इस फ्लोटिं अरूड दे केबिन ब्लॉक्ड टीक है तो केविन के चारो और विख्रे मलवे तो डेवरी ज़ %. रहे हैं मलवा जो समद्र में हम नोगम फहेंक देते हैं बपतलों गएराई है सब पर बीचों की आई यह समुद्र में चले आते हैं तो वहीज़़ तो कैवन के सबीच और घस दोबर चेहरे मखेंगे जो पंप में बेस्त थे तो Larry and Herb Herb were busy pumping out water तो दो लोग और थे इन लोग के साथ Larry और Herb आप लोग को पता है एक जो है Sutager Land का निमासी था और एक अमेरिका से था तो दोनों जो है पानी को बाहर निकालने में बेस्त थे तो ये इस तरह से आपका लेशन नमबर टू का question answer समाप्त होता है और जो है जो अगला इलेशन पढ़ाया जाएगा उसका भी question answer दिया जाएगा आप इसको ध्यान से सुनें और जो है इसे notes book में note कर लें ताकि आने वाले exam में जो है आप बढ़ियां से याद करके और अच्छा सा बाद जाए हिंदे